हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। जैसा आप लोगों ने थंबनेल पर देख लिया होगा, UPPCS pre 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है और उसको हम विस्तार से समझेंगे, उस पर पूरी चर्चा करेंगे। और इसमें जो हुए बहुत ही महत्वपूर्ण तीन से चार बदलाव हैं जिनसे कुछ छात्रों को बहुत अधिक नुकसान हुआ और कुछ छात्रों के लिए हो सकता है वो ज़्यादा बेनिफिशियल भी हो। तो देखेंगे और समझेंगे, पूरे डिटेल से समझेंगे कि फॉर्म में क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, क्या-क्या सिलेबस में परिवर्तन हुआ है, उसके अनुसार आपको प्रीलिम्स में क्या स्ट्रैटेजी रखनी होगी, मेन्स में क्या स्ट्रैटेजी रखनी होगी और इंटरव्यू में क्या करना होगा, जिससे आपका सिलेक्शन किसी भी स्टेज पर नहीं रुकना चाहिए। और आपको एक बात और बता दूं मैं, हमारे चैनल पे आगे जो आपकी UPPCS pre और MPPCS pre की जो एग्ज़ाम्स लगे हुए हैं उसके लिए घटना चक्र की बहुत ही अच्छी तरीके से सीरीज चलाई जा रही है। आप लोगों का बहुत सपोर्ट मिल रहा है उसमें। तो अगर जिन लोगों ने उन्हें नहीं देखा है तो प्लीज़ जाइए प्लेलिस्ट में और वहाँ पे सभी सब्जेक्ट की लगातार क्लासेस चलाई जा रही हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो अभी से कर लीजिए सब्सक्राइब। इससे संबंधित जितनी भी अपडेट्स होंगी, जितने भी नोटिफिकेशंस होंगे, वो सारी चीज़ें आपको डील की जाएगी। तो शुरू करते हैं, देखते हैं। यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी UPPCS जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातों को हम डील करेंगे, जैसे कि इसका फॉर्म तीन मार्च से शुरू हो चुका है और तीन अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। और भैया हम अभी बता देते हैं, UPPCS की वेबसाइट लास्ट में जाते जाते ठप भी हो जाती है। ये यूपीएससी की वेबसाइट नहीं है कि लास्ट मोमेंट भी बहुत अच्छी चलेगी। तो लास्ट डेट का वेट बिल्कुल मत कीजिएगा, अभी से इसको जो है कि आप फॉर्म भर लीजिए। और छः तारीख जो है कि इसकी लास्ट डेट है, छः अप्रैल फॉर्म सबमिट करने की। और आगे देख लेते हैं हम इसमें, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से लिखा है कि ओटीआर का नंबर अवश्य जनरेट कर लें। इस समय ओटीआर आप अप्लाई कर रहे होंगे तो वेबसाइट बहुत स्लो चल रही होगी, क्योंकि कल से ही इस पे बहुत अधिक क्राउड आ चुका है। तो आप लोग का अगर नहीं हो पा रहा है तो रात में ग्यारह बारह बजे के बाद आप लोग एक दिन समय निकालिए, एक से डेढ़ घंटे में फॉर्म, ओटीआर सारी चीज़ें कंप्लीट कर लीजिए और मेंटली फ्री हो जाइए, अपनी तैयारी में लग जाइए। आगे लिखा हुआ है यहाँ पे कि इस प्रक्रिया में आप देख सकते हैं एक अप्रैल 2023 के बाद आयोग द्वारा सभी विज्ञापनों के लिए अनिवार्य होगी। कहने का मतलब है कि जो भी वैकेंसीज आएंगी आयोग के द्वारा उसके लिए ओटीआर कंपलसरी है, तो बिना ओटीआर के भैया फॉर्म आप नहीं भर सकते हैं। और समझते हैं इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट बातें जो है कि यहाँ पे हम देख सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों को यह स्पष्ट कहा जाता है कि प्रारंभिक परीक्षा के स्तर पर वे अपने अभिलेख एवं ऑनलाइन आवेदन संबंधी हार्ड कॉपी का आयोग को प्रेषित न करें। मतलब जो भी आप फॉर्म भरेंगे उसकी कोई हार्ड कॉपी आप इलाहाबाद जो आयोग है वहाँ भेजने की ज़रूरत नहीं है। बस आपने ऑनलाइन फॉर्म भर लिया, ओटीआर रजिस्ट्रेशन कर लिया। आपकी सुरक्षा के लिए बताऊं कि आप ये दोनों ही चीज़ें, ये दोनों ही फॉर्म अपने डॉक्यूमेंट्स में सेव कर लीजिएगा, अपनी मेल आईडी पर सेव कर लीजिएगा, क्योंकि in future admit card, mains के फॉर्म के समय, इंटरव्यू के समय इन सब की ज़रूरत पड़ती है। तो आप लोग इन फॉर्म को कभी भी फेंकिएगा मत। और समझते हैं इसमें क्या चीज़ें दी हुई हैं। यहाँ पर थोड़ा सा फ़ीस वगैरह दी है, तो फ़ीस तो कोई ख़ास नहीं होती है, फ़ीस बहुत सस्ती है, कोई ज़्यादा नहीं है, सौ रुपये से नीचे ही रहती है फ़ीस। आगे देखते हैं इसमें सबमिट किए जाने के बाद जो आवेदन में संशोधन होगा वो केवल एक ही बार मॉडिफिकेशन हो सकता है, अदरवाइज़ फिर आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप दोबारा फॉर्म को भरें।
साथ ही साथ इसमें रिक्तियों को देखेंगे अगर हम, पद की संख्या तो 173 पद हैं, लेकिन हमेशा क्या होता है कि आयोग क्या करता है कि और भी आवेदन मंगाता रहता है, तो समय के साथ इसमें जो है कि लास्ट टाइम प्री होने से पहले पहले संख्याएँ बढ़ जाती हैं। घटती तो बहुत ही रेयर है, आज तक घटी नहीं है, लेकिन हाँ हमेशा पद बढ़ जाते हैं और कितना बढ़ेगा ये तो समय बताएगा। अभी 3 महीने का समय है तो हो सकता है ये संख्या जो है कि दो ढाई सौ क्रॉस कर जाए, तो आप लोग इससे मत घबराइएगा, अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से रखिए। आगे आप देख सकते हैं दिव्यांगता से संबंधित कुछ आरक्षण दिए हुए हैं, इनको आप देख सकते हैं। दिव्यांगता से संबंधित जो आरक्षण है वो सभी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। वहीं आप देखेंगे इसी में कुछ विशेष तरीके की जो है कि प्रावधान है और साथ ही साथ इसमें जो नया नोटिफिकेशन जारी होने पे जो सिलेबस वगैरह को पैटर्न चेंज किया गया, तो इसमें भी हम लोग समझते हैं। यहाँ पे जैसे शैक्षिक अर्हता की बात करते हैं तो आवेदन प्राप्त स्वीकार करने की जो अंतिम तिथि है उस समय तक अभ्यर्थियों को भारत में किसी भी विधि द्वारा स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक की प्राप्ति हो चुकी हो, अर्थात 3 अप्रैल 2023। ये एक बड़ा चीज़ जो है कि बदलाव किया गया है कि आवेदन की जो अंतिम तिथि है 3 अप्रैल 2023 तक आप लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं। और ग्रेजुएट होने का मतलब क्या होता है, केवल पेपर दे देना नहीं। कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, हो सकता है उन्होंने पेपर करा भी लिए हों, लेकिन इसका मतलब यहाँ पे ये है कि आपके पास रिटर्न मतलब है जो हार्ड कॉपी होती है रिजल्ट की, वो भी आपके पास आ चुकी हो, यानी 3 अप्रैल 2023 से पहले आपका रिजल्ट भी जारी हो चुका हो। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लोग इससे पहले पास हुए होंगे उन्हीं को स्नातक माना जाएगा और उन्हीं के फॉर्म को आगे कंसीडर किया जाएगा। यहाँ पे देखेंगे आप कुछ कुछ और भी जो है कि ये पोस्ट आई हुई है यहाँ पे जिनके लिए एक स्पेशल एलिजिबिलिटी है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि पीसीएस के लिए नॉर्मल ग्रेजुएशन वाले लोग नहीं भर सकते। जैसे सामान्यतः ग्रेजुएशन क्या होता है, बीए लोग करते हैं, बीएससी करते हैं, बीकॉम करते हैं, बीबीए करते हैं, बीसीए करते हैं, तो ये सारे लोग भी फॉर्म भरते हैं। लेकिन आयोग का ये तरीका है कि जो कुछ विशिष्ट पद होते हैं जिसमें स्पेशल क्वालिफिकेशन चाहिए होती है उसको डिटेल कर देता है, सामने लिख देता है कि भाई पर्टिकुलर इस वैकेंसी के लिए हमें ये योग्यता आपसे चाहिए। जैसे रजिस्ट्रार बनने के लिए एलएलबी कंपलसरी हो जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी इसमें जो एसडीएम की पोस्ट होती है, डिप्टी एसपी की पोस्ट होती हैं और भी अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं जिनके लिए नॉर्मल एजुकेशन वाला बंदा, यानी जिसने ग्रेजुएशन किया है किसी भी फील्ड से, चाहे वो बीएससी हो, चाहे वो बीए हो, चाहे बीकॉम हो, वो सारे लोग भी फॉर्म को फिलअप करते हैं। तो आप लोग इससे मत परेशान होइएगा कि केवल सर स्पेशल नोटिफिकेशन आया है जिसमें स्पेशल पद के लिए आया है, तो ऐसा नहीं है, वो कुछ सीटें होती हैं, लेकिन 173 में नॉर्मल सीटें भी होती हैं। और देख लेते हैं हम इसमें और क्या चेंजेस किए गए। आयु सीमा को देख लीजिए, आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, तो 1 जुलाई 2023 को 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो अभ्यर्थी और 40 वर्ष से अधिक आयु नहीं होनी चाहिए। ये सामान्यतः जनरल कैटेगरी में है, बाकी S C, S T, O B C और दिव्यांग, इन लोगों के लिए जो रिजर्वेशन होता है 5 साल की छूट, 3 साल की छूट, तो ये सारी अप्लाई होंगी। लेकिन 1 जुलाई 2023 से पहले ही आप लोगों को जो है कि 21 वर्ष कंप्लीट कर लेना होगा। वहीं 1 अप्रैल 2023 से पहले ही आपका ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लेना चाहिए। तो ये दो बड़े चेंजेस देखने को मिलती है।
और देखते हैं इसमें दोस्तों कि और भी इसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी और कोई चेंजेस अगर किए गए होंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अभ्यर्थी को सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ परीक्षा की मुख्य परीक्षा के लिखित में आवेदन पत्रों में किए जाने वाले समस्त दावों की पुष्टि में एक स्वप्रमाणित अंकपत्र या प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा। यदि वे समस्त दावे जो है कि आवेदन करने की अंतिम तिथि तक प्रेषित नहीं करते तो अभ्यर्थी निरस्त कर लिया जाएगा। तो ये मेंस की परीक्षा का है, तो पहले हम प्रीलिम्स पर फोकस करते हैं और मेंस तक जो है कि फॉर्म जब भरा जाता है मेंस का तो उसकी हार्ड कॉपी भी जमा की जाती है, प्रीलिम्स में नहीं जमा की जाती है, ये आपको पता रहना चाहिए। वहीं इसमें देखते हैं हम लोग कि आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि तक अगर कोई भूतपूर्व सैनिक है तो उसे जो है कि उस सेवा से क्या होगा, सैन्य सेवा से अवमुक्त हो जाना होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि वो सैनिक की सेवा भी दे रहा है और वहीं पीसीएस के फॉर्म को मतलब पीसीएस का भी जो है कि फॉर्म उसने अप्लाई किया, तो कहने का मतलब है कि उस समय तक उसे सेवा छोड़ चुके होनी चाहिए। वहीं साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि इसमें स्पष्ट भाषा में लिख दिया गया है कि प्रवेश परीक्षा जो मतलब परीक्षा के आवेदन पत्र में वैकल्पिक विषय का उल्लेख नहीं किया गया है। अब आपके प्रश्न आएंगे सर वैकल्पिक विषय यानी ऑप्शनल पेपर हट गया है तो अब हम आगे कौन से पेपर की तैयारी करेंगे, तो अभी हम इस पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे। एक नई बात इसमें लिखी गई है स्पष्ट रूप से कि 15 गुना अभ्यर्थियों को जो सफल घोषित किए जाएंगे मुख्य परीक्षा के परिणाम के आधार पर साक्षात्कार में 3 गुना। कहने का मतलब हो गया कि प्रीलिम्स में अगर 173 सीटें हैं इस समय तो 173 का 15 से आप गुणा करेंगे तो उतने बच्चों को जो है कि मेंस के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद जो मेंस में जो बच्चे पास होंगे उस 173 की जब आप 3 से गुणा करेंगे तो उतने बच्चों को इंटरव्यू के लिए कॉल की जाएगी। तो 3 गुना इंटरव्यू में और मेंस में आपका 15 गुना एग्ज़ाम जो होता है उसमें बात लिखी जाती है। और आयोग क्या करता है अपनी नोटिफिकेशन में लिखता ज़रूर है, लेकिन प्रैक्टिकली आप जब इसे देखेंगे तो 13-14 गुना ही बुला पाता है, 15 गुना भी नहीं बुलाता है। तो ये सारी समस्याएं भी देखने को मिल जाती हैं, तो आपको ये भी चीज़ ध्यान रखनी है। वहीं यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी होती है कि उम्मीदवार के द्वारा अगर कोई भी प्रश्न गलत किया जा रहा है यानी कि वन बाई थर्ड होती है। अगर आपके 3 प्रश्न सही हैं तो जो है मतलब आपके 3 प्रश्न अगर गलत हैं तो आपका एक सही प्रश्न को काट लिया जाएगा। अच्छा, इसमें जो मेरिट होती है वो जीएस पेपर 1 के बेस पे होती है जिसमें 150 क्वेश्चन होते हैं और निगेटिव मार्किंग भी होती है। लास्ट ईयर क्या था कि जो 2022 का प्रीलिम्स हुआ था उसमें लगभग 85-86 के आसपास मेरिट गई थी। ये मैं क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। 150 में से जिसके पिचासी छियासी नंबर सही थे काट पीट के सारी चीज़ों के बाद निगेटिव मार्किंग को यूज करने के बाद भी, तो उसका प्रीलिम्स हो गया। इस बार सीटें थोड़ी सी कम है तो हो सकता है पेपर के पैटर्न पे डिपेंड करेगा कि पेपर का नेचर क्या है तो वो कितनी मेरिट जाएगी। साथ ही साथ एक सी सेट का पेपर होता है जो आपका 100 क्वेश्चन के साथ होते हैं और इसमें भी 1/3 निगेटिव मार्किंग होती है, लेकिन इसमें केवल 33% नंबर लाना होता है और ये मेरिट में नहीं जुड़ता है, बस केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है यहाँ पे। और हम देखते हैं इसमें क्या-क्या बदलाव हुए हैं और साथ ही साथ इसमें देखते हैं कि उस बदलावों से किसको नुकसान हुआ जो है कि इस पर हम चर्चा करेंगे। स्पेशली ये तो इसके फॉर्मेट्स वगैरह हैं जो आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसकी, ये मेंस के दौरान पूरा ये फॉर्मेट होता है। तो यस, ये रहा भैया आपके सामने प्रारंभिक परीक्षा। देखिए इसमें लिखा हुआ है जो परिशिष्ट परीक्षा का प्लान क्या होगा, एक प्रारंभिक परीक्षा होगी ऑब्जेक्टिव, एक मेंस परीक्षा होगी जो पैटर्न अपनाया जाता था, और एक मौखिक परीक्षा अर्थात इंटरव्यू होगा। तो प्रारंभिक परीक्षा में तो सेम पैटर्न को अप्लाई किया गया, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। जो सुबह साढ़े नौ से ग्यारह, साढ़े ग्यारह पहला पेपर और ढाई से साढ़े चार बजे तक दूसरा पेपर होता है, जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं फर्स्ट पेपर में और सेकंड पेपर में सौ क्वेश्चन होते हैं। तो इस पे जो है कि मेरिट बनती है फर्स्ट पेपर। लेकिन जो सबसे बड़ा लोचा हुआ है इसमें, ये आप देखेंगे सम्मिलित राज्य जो मुख्य परीक्षा होती है इसमें सबसे बड़ा लोचा है। ट्रेडिशनल लेवल पर देखेंगे तो सामान्य हिंदी का पेपर भी होगा, निबंध का भी पेपर होगा डेढ़ डेढ़ सौ अंकों का, G S first, G S second, G S third, G S four, G S five, G S six. तो ये टोटल पेपर तो पुराने पैटर्न पे ही हैं, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। लेकिन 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 यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे जो चेंजेस हुआ है ऑप्शनल को लेके, उसके बारे में अगर हम समझेंगे तो यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है। अभी हम ऑप्शनल पे चर्चा करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मुख्य रूप से कि सामान्य अध्ययन का जो पेपर वन से छः तक तो मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम यथावत रहेगा जैसा पहले से चला आ रहा है, अर्थात हिंदी हो गया, एसए हो गया, G S one, G S two, G S three, G S four, ये तो यथावत रहेगा। और उत्तर प्रदेश से संबंधित विषयों को छोड़कर, यहाँ पर फोकस कीजिएगा उत्तर प्रदेश से संबंधित विषयों को छोड़कर। कहने का मतलब हो गया कि जो मुझे लगता है कि जो G S one, G S two, G S three, G S four में यूपी स्पेशल के जो तीन से चार प्रश्न रखे जाते थे, I think अब वो प्रश्न इसमें नहीं रखे जाएंगे और आपके लिए अलग से जो ऑप्शनल पेपर हुआ करता था उसकी जगह जी एस का पेपर फाइव और सिक्स, उसमें उत्तर प्रदेश से संबंधित विस्तृत और व्यापक पाठ्यक्रम निर्धारित किया जा रहा है, जिसकी सूचना जो है कि वेबसाइट पर डाल दी जाएगी। और जैसे ही ये आयोग की वेबसाइट पर आएगा तो हम लोग इस नोटिफिकेशन को दोबारा डील करेंगे, डिटेल से समझेंगे। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी, ताकि आगे की अपडेट्स आपको मिल जाए। तो बातें यहाँ पे क्या निकल के आती हैं कि किन छात्रों को नुकसान हुआ। देखिए, जो छात्र पहले से ही तैयारी कर रहे थे, जिन बच्चों का मेंस बहुत अच्छा था, इंटरव्यू अच्छा था, प्रीलिम्स अच्छा था, लेकिन उन बच्चों का ऑप्शनल अच्छा नहीं था। तो बहुत सारे बच्चों ने ऑप्शनल की तैयारी की, चाहे ऑनलाइन सेशन लेके, चाहे दिल्ली इलाहाबाद जैसे बड़े-बड़े शहरों में कोचिंग करके, लेकिन अचानक से जब ये ऑप्शनल का पेपर हटा दिया गया तो उन बच्चों के लिए फिर वही समस्या खड़ी हो गई जिनका ऑप्शनल की वजह से नहीं हो रहा था। तो अब यहाँ पे आप कहेंगे कि सर ऑप्शनल हट गया तो वो तो अच्छा है उनके लिए, लेकिन दिक्कत ये है कि अब यूपी का जो ऑप्शनल उन्होंने जो तैयार कर रखा था उस पर दोबारा मेहनत ना करके अब दोबारा एक नए सेगमेंट पे मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन फ़ायदा किसको हो रहा है? जो बिगिनर स्टूडेंट है, जो अभी ग्रेजुएशन किए हैं या ग्रेजुएशन कंप्लीट करके अभी सिविल की तैयारियों में लगे हैं, तो उनके लिए जो है कि ऑप्शनल जैसा बर्डन नहीं है और वो जैसे G S one two three four को स्टडी कर रहे हैं, वैसे ही जो है कि अब वो यूपी स्पेशल की भी स्टडी कर लेंगे। तो ये एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। बाकी जो है कि क्या सिलेबस होगा क्या नहीं, ये वेबसाइट पर जब आ जाएगा तो हम लोग इस पर पूरा डिटेल से चर्चा करेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.